गणतंत्र दिवस पर निबंध 600 शब्दों में। प्रस्तावना। 26 जनवरी को मनाया जाने वाला भारतीय गणतंत्र दिवस वह दिन है जब इसी दिन सन 1950 में हमारे देश का संविधान प्रभाव में आया। गणतंत्र दिवस का दिन भारत के तीन राष्ट्रीय पर्वों में से एक है। यही कारण है कि इसे हर जाति तथा संप्रदाय द्वारा काफ़ी सम्मान और उत्साह के साथ मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं? गणतंत्र दिवस मनाने का मुख्य कारण यह है कि इस दिन हमारे देश का संविधान प्रभाव में आया था। हालाँकि इसके अलावा इस दिन का एक और इतिहास भी है जो कि काफ़ी रोचक है। इसकी शुरुआत दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में पंडित नेहरू की अध्यक्षता में संपन्न हुई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन से हुई थी, जिसमें कांग्रेस द्वारा इस बात की घोषणा की गई थी, यदि 26 जनवरी 1930 तक भारत को स्वायत्त शासन डोमिनियन स्टेटस नहीं प्रदान किया गया तो इसके बाद भारत अपने आप को पूर्णतः स्वतंत्र घोषित कर देगा। लेकिन जब यह दिन आया और अंग्रेजी सरकार द्वारा इस मुद्दे पर कोई जवाब नहीं दिया गया तो कांग्रेस ने उस दिन से पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्ति के लक्ष्य से अपना सक्रिय आंदोलन आरंभ कर दिया। यही कारण है कि जब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ तो 26 जनवरी के दिन इस दिन को संविधान स्थापना के लिए चुना गया। भारत का राष्ट्रीय पर्व गणतंत्र दिवस। गणतंत्र दिवस कोई साधारण दिन नहीं है। यह वह दिन है जब हमारे भारत देश को पूर्ण रूप से स्वतंत्रता की प्राप्ति हुई, क्योंकि भले ही भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हो गया था, लेकिन यह पूर्ण रूप से स्वतंत्र तब हुआ जब 26 जनवरी 1950 के दिन भारत सरकार अधिनियम को हटाकर भारत के नवनिर्मित संविधान को लागू किया गया। इसलिए उस दिन से 26 जनवरी के इस दिन को भारत में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। यह भारत के तीन राष्ट्रीय पर्वों में से एक है। इसके अलावा अन्य दो गांधी जयंती और स्वतंत्रता दिवस है। इस दिन पूरे देश भर में राष्ट्रीय अवकाश रहता है। यही कारण है कि विद्यालय तथा कार्यालय जैसे कई जगहों पर इसके कार्यक्रम को एक दिन पहले ही मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस से जुड़े कुछ रोचक। इस दिन पहली बार 26 जनवरी 1930 में पूर्ण स्वराज्य का कार्यक्रम मनाया गया, जिसमें अंग्रेजी हुकूमत से पूर्ण आज़ादी की प्राप्ति का प्रण लिया गया था।
गणतंत्र दिवस परेड के दौरान एक क्रिश्चियन ध्वनि बजाई जाती है, जिसका नाम एबाइड विथ मी है, क्योंकि यह ध्वनि महात्मा गांधी के प्रिय ध्वनियों में से एक है। भारत के पहले गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो थे। गणतंत्र दिवस समारोह का राजपथ में पहली बार आयोजन वर्ष 1955 में किया गया था। भारतीय गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान भारत के राष्ट्रपति को 21 तोपों की सलामी दी जाती है। गणतंत्र दिवस समारोह हर वर्ष 26 जनवरी को नई दिल्ली के राजपथ में गणतंत्र दिवस के इस कार्यक्रम को काफ़ी भव्य रूप से मनाया जाता है। इसके साथ ही गणतंत्र दिवस के दिन किसी विशेष विदेशी अतिथि को आमंत्रित करने की भी प्रथा रही है। कई बार इसके अंतर्गत एक से अधिक अतिथियों को भी आमंत्रित किया जाता है। इस दिन सर्वप्रथम भारत के राष्ट्रपति द्वारा तिरंगा फहराया जाता है और इसके बाद वहाँ मौजूद सभी लोग सामूहिक रूप से खड़े होकर राष्ट्रगान गाते हैं। इसके पश्चात कई तरह की सांस्कृतिक और पारंपरिक झांकियाँ निकाली जाती है, जो कि देखने में काफ़ी मनमोहक होती है। इसके साथ ही इस दिन का सबसे विशेष कार्यक्रम परेड होता है, जिसे देखने के लिए लोगों में काफ़ी उत्साह होता है। इस परेड का आरंभ प्रधानमंत्री द्वारा राजपथ पर स्थित अमर जवान ज्योति पर पुष्प डालने के पश्चात होता है। इसमें भारतीय सेना के विभिन्न रेजिमेंट, वायुसेना तथा नौसेना द्वारा हिस्सा लिया जाता है। यह वह कार्यक्रम होता है जिसके द्वारा भारत अपने सामरिक तथा कूटनीतिक शक्ति का भी प्रदर्शन करता है और विश्व को यह संदेश देता है कि हम अपनी रक्षा करने में सक्षम हैं। 2018 के गणतंत्र दिवस समारोह में एक साथ कई सारे मुख्य अतिथियों को आमंत्रित किया गया था। इस कार्यक्रम में सभी आसियान देशों के प्रमुखों को आमंत्रित किया गया था। गणतंत्र दिवस समारोह का यह कार्यक्रम भारत की विदेश नीति के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस कार्यक्रम में आमंत्रित किए गए विभिन्न देशों के मुख्य अतिथियों के आगमन से भारत को इन देशों से संबंधों को बढ़ाने का मौका मिला है। निष्कर्ष, गणतंत्र दिवस हमारे देश के तीन राष्ट्रीय पर्वों में से एक है। यह वह दिन है जो हमें हमारा गणतंत्र के महत्व का एहसास कराता है। यही कारण है कि इसे पूरे देश भर में इतने जोश तथा उत्साह के साथ मनाया जाता है। इसके साथ ही यह वह दिन भी है जब भारत अपने सामरिक शक्ति का प्रदर्शन करता है, जो कि किसी को आतंकित करने के लिए नहीं, अपितु इस बात का संदेश देने के लिए होता है कि हम अपनी रक्षा करने में। 26 जनवरी का यह दिन हमारे लिए एक ऐतिहासिक पर्व है, इसलिए हमें पूरे जोश तथा सम्मान के साथ इस पर्व को मनाना चाहिए। जय हिंद, जय भारत।